So hello guys, welcome back to Ruddi vlogs. तो गाइस आज मैं जा रहा हूँ अपने गांव और ऑलमोस्ट मुझे यहाँ से दो से तीन घंटा लग जाएगा, रुक रुक के जाऊँगा, आप लोगों को नज़ारे दिखाऊंगा यहाँ के। ये ज़रा पीछे का बैकग्राउंड देखिए गाइस, पहाड़ों के बादलों के बीच ये गाइस नज़ारे देखिए, पूरे बादल है ना पहाड़ों के साथ, कितना प्यारा लोकेशन है यार गाइस। वो नीचे देख रहे हो आप, वो रिजर्वायर जिसको आप बोलते हो, ये टिहरी डैम का पानी यहाँ पे रोका रहता है। वहाँ पे डोबरा चाटी पुल है, अभी हम वहीं जाएंगे और वहाँ से मैं आप लोगों के लिए व्लॉग बनाऊंगा, उसके बारे में बताऊंगा, वहाँ पे जो भी है ना लोकेशन उसके बारे में कुछ आपको बताऊंगा। देखो हल्की फुल्की बारिश हो रही है यहाँ पे और बादलों के नज़ारे उठाइएगा इस, क्या सुंदर जगह है। तो गाइज़ हम निकल गए हैं टिहरी से लमगांव के लिए। ऑलमोस्ट मुझे यहाँ से दो घंटे करीबन लग जाएगा, क्योंकि मैं रुक रुक के जाऊँगा ना, आप लोगों को अच्छे अच्छे व्यू में दिखाऊँगा, ऊपर जाके दिखाऊंगा वहाँ से नज़ारे। और आज थोड़ा बारिश हो रही है मॉर्निंग से ना, और बारिश में थोड़ा कीचड़ वीचड़ बहुत ज़्यादा मिल रहा है रोड पे। तो मैं आज नई टिहरी से निकला हूँ और दोपहर तक मैं लमगांव पहुँच जाऊँगा। फिर लमगांव से मैं थोड़ा सा ऊपर जाऊँगा अपने गांव में, और अपने गांव में आज शायद आज मेरा नाइट स्टे मेरे गांव में होगा। नज़ारे के मज़े उठाइए गाइस, क्या रोड है यार, मज़ा आ गया ड्राइव करने में। और ये आप सामने रेस्टोरेंट देख रहे हो, ये वाला ये वाला भी बहुत ज़्यादा फेमस रेस्टोरेंट है यहाँ पे। यहाँ पे खाना वगैरह, ये कुछ रिलेटिव ही लगते हैं हमारे दूर के, साथ में इन्होंने टॉयलेट वगैरह बना रखा है, बहुत मज़ा आता है यहाँ पे ना। तो जब हम बचपन में आया करते थे गाँव से तो यहाँ पे गाड़ी रुकती थी, नाश्ता और लंच किया करते थे इस रेस्टोरेंट में। अच्छा खाना देते हैं और रीज़नेबल प्राइस है ना, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। अगर आप लोग दिल्ली के रूट में जाओगे है ना, दिल्ली जाओ कहीं भी जाओ आप इंडिया में ऑल ओवर, वहाँ के जो प्राइस होते हैं ना और यहाँ के प्राइस होते हैं, ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। ओहो, तो यहाँ पे ये दिक्कत है, लोगों ने अपनी गाड़ियाँ पार्क करी है। देखिए हरियाणा का नंबर बीच में ही पार्क कर दी भाई ने गाड़ी, थोड़ा साइड में लगाते कहीं आगे जाके, बट नहीं, सबको मज़े उठाने प्रकृति के। <laughs> बढ़िया है बढ़िया, घूमो। ये दिल्ली की गाड़ी है, देख रहे हो आप, ये भी दिल्ली की टैक्सी है। आजकल दिल्ली और हरियाणा से बहुत ज़्यादा दिल्ली और हरियाणा से बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं घूमने के लिए।
In two hundred meters, sharp left onto Tehri Dharasu Road.
तो अपने को यहाँ से लेफ़्ट लेना है और नीचे डोबरा चाटी पुल है, जो कि one of the best पुल बोल सकता हूँ मैं आपको, केबल पुल है Uttarakhand में।
Take the next left onto Tehri Dharasu Road.
और अपने को यहाँ से लेफ़्ट लेना है और आगे अगर आपको घनसाली चमियाला जाना तो यहाँ से आप सीधा घनसाली चमियाला जाते हो, और जिससे मैं मुड़ रहा हूँ ये जाता है, ये वाला रोड जाता है डोबरा चाटी पुल के लिए। अगर दो गाड़ियाँ आती है तो देखो कितना कम स्पेस होता है ओवर पास करने के लिए।
तो गाइज ये देखिए पहाड़ों के ब्रिज कैसे होते हैं, ये देख रहे हो पूरा मेटल का ब्रिज बनाया हुआ है इन्होंने। और आगे जाके मुझे झील भी मिलेगी जो कि टिहरी झील है ना, बहुत बड़ी झील है गाइज। तो कोशिश करूँगा आपको दिखाने की क्लोज से, है ना, कितनी बड़ी वो झील है। आंटी जी थोड़ा साइड दे दो, और आंटी जी से थोड़ा सावधान रहिएगा ऐसे रोडों पे, क्योंकि पहाड़ों में थोड़ा दिक्कत हो जाती है ना, थोड़ा सा इधर उधर हुआ नहीं और गाड़ी बच जाती है। वाह, आज थोड़ा सूरज वगैरह नहीं निकला है ना, इस करके थोड़ा दिक्कत है आज। देख रहे हो क्लाउडी वेदर है आज। गाइस ये राइट साइड में देख रहे हो आप, आपको दिखाता हूँ कैमरे पे, ये राइट साइड में नीचे देखो गाइस, ये टिहरी झील है। कोशिश करूंगा मैं नीचे पे आपको लेके पाऊँ, लेके जाऊँ जहाँ पे डोबरा चाटी पुल है ना, तो वहाँ से बहुत अच्छा व्यू मिलेगा इस नदी का, इस लेक का। बहुत सुंदर लेक है गाइस ये, बहुत ज़्यादा सुंदर। और मोड़ों पे हॉर्न बजाना अनिवार्य है यहाँ पे, है ना, क्योंकि आगे देखो ब्लाइंड स्पॉट है, मुझे पता ही नहीं, वहाँ पे एकदम टर्न है ना, तो पहले ही हॉर्न मार लो, अगर आ रही होगी गाड़ी तो वो देखो सामने नदी और लेक देखो गाइस, ये देखो मुझे जहाँ तक लगता था कि गाड़ी आएगी आएगी, वो देखो गाड़ी आई। तो गाइस ये देखिए यहाँ पे लैंडस्लाइड हो रखा है, यहाँ पे होता ही रहता है। ये देखो अब कितना कच्चा मिट्टी है ना, कच्चे कच्चे पत्थर आ रखे हैं ऊपर से खिसक के नीचे। बस आराम से निकल गए हम यहाँ से। तो गाइस ये डोबरा चाटी पुल के ऊपर से हम जा रहे हैं। ये red light green light, आ, car दो पहिया वाहन लेन, अच्छा ये हम दोनों के लिए। तो ये डोबरा चाटी पुल के ऊपर हम गए हैं अभी, शानदार है यार। ये मंदिर भी है इसके साथ ही, इसके भीम है राइट साइड में, ये देखिए गाइस जबरदस्त।
वाह ऑसम, काफ़ी चौड़ा इन्होंने बनाया, मतलब दो कारें इजीली निकल जाएंगे। दो बसें तो नहीं निकल पाएंगी पर दो कारें इजीली निकल जाएंगी, ट्रैकर भी इजीली निकल जाएंगे। वाह ऑसम ब्रिज है यार, बहुत ज़बरदस्त, मानना पड़ेगा भाई गाइस इस ब्रिज को। Dobra chanti पुल, Lambgaon उन्नीस किलोमीटर है यहाँ से मेरा ना। तो गाइज इस ब्रिज का मैं आपको क्लोज लुक दिखाता हूँ और इस देखिए गाइज। तो गाइज जो आप ये पीछे पुल देख रहे हो ना, ये Dobra chanti पुल है। उसकी लेंथ मैं बताऊंगा, ये इंडिया का longest suspension bridge है। Four forty four hundred forty metres की लेंथ है, मतलब आप मान के चलो आधा किलोमीटर तक इसकी लेंथ है, वहाँ से लेकर और पूरा एंड यहाँ तक। और ये पूरे इंडिया का सबसे longest motorable single lane bridge है ये जो आप पीछे देख रहे हो guys. Proud moment for us guys. तो क्योंकि मेरा गांव प्रतापनगर में, मुझे पता है इस ब्रिज की कितनी इंपॉर्टेंस है हमारे लिए। जब ये ब्रिज नहीं बना था तो हम लोगों को बताओ कहाँ से जाना पड़ता था, वो देख रहे हो आप वहाँ पे, उससे हमें लेफ्ट उससे हमें लेफ्ट मार के और ये देख रहे हो आप जो रूट, तो हमें पहाड़ों के पीछे ही पीछे घूमना पड़ता था घूमना पड़ता था पीछे ही पीछे। तो ऑलमोस्ट हमको एक से डेढ़ घंटा ज़्यादा लग जाता था यहाँ से ऋषिकेश किसी भी शहर पहुँचने में, है ना। जो ये ब्रिज बनाना था ये काफ़ी पहले बन जाना चाहिए था, काफ़ी लेट इस ब्रिज को बनाने में हुई है। आ, बोला जाता था कि इसका एक जो ये जिसका एक कॉलम होता था वो धंस गया था, तो उसके कारण इसका बहुत डिले हुआ। और इस ब्रिज को साउथ कोरियन कंपनी ने बनाया, इसका जो डिज़ाइन वगैरह था वो साउथ कोरियन कंपनी ने बनाया और काफ़ी पैसा लगा इस ब्रिज को बनाने में। ये पूरी लेक है, बहुत फैली हुई है ये लेक, है ना। भागीरथी का जो रिवर का पानी है वो इस लेक में है। तो ये टिहरी लेक है पूरी फैली हुई, उसके ऊपर से जो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस थी हमारे लिए प्रतापनगर वालों के लिए उस पहाड़ से कनेक्ट करने के लिए, तो वो यही थी। और इसका जो पूरा लेंथ है वो फोर फोर्टी मीटर। तो गाइस बहुत ज़्यादा लंबा और चौड़ा ये ब्रिज है। नहीं भी गंगोत्री के रूट जाता है, यमुनोत्री का रूट जाता है, तो वो यही रूट जाता है। ये छोटा रूट है बट ठीक है, मतलब कंडीशन है ना, आप लोग आ सकते हो इस रूट से। इतना भी कोई लैंडस्लाइड वाला एरिया नहीं है यहाँ पे। थोड़ा बहुत एक दो जगह पे पैचेस मिल सकते हैं आपको लैंडस्लाइड के, और हर जगह नहीं है यहाँ पे। ठीक रोड है, मतलब सिंगल अगर आप आराम से चलाते हो, पहाड़ में आपने ड्राइव करा तो आप ईजिली इस रूट पर चला सकते हो। तो इस ब्रिज बन इस ब्रिज के बनने के बाद हम लोगों को बहुत ज़्यादा फैसिलिटी मिलेगी इन फ्यूचर, तो मिलेगी मिलेगी, क्योंकि हमारा जो टूरिज्म सेक्टर है वो इसके चक्कर में बूस्ट होगा। और जो हेल्थ सेक्टर है, काफ़ी लोग जैसे हमारे प्रताप नगर के लोग जो बीमार पड़ जाते थे, जब तक हम इनको शहर लेके जाते थे ना ऋषिकेश या फिर कोई दिल्ली तक, तो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता था और उसी बीच में का, काफ़ी लोगों की डेथ भी हो जाती थी। तो इसके बनने के बाद थोड़ा उन लोगों के लिए टाइम बचेगा, है ना, और टाइम बचेगा तो उनके जान बचाने का टाइम भी बच जाएगा। उनको जितने जल्दी हम हॉस्पिटल लेके जाएंगे तो उनके पास टाइम होगा उस टाइम, है ना। तो यहाँ से अब पहले हमको आ, मेरे को ऋषिकेश से यहाँ तक आने के लिए, अपने गांव जाने के लिए लगभग लगभग साढ़े पाँच से पाँच घंटे लग ही जाते थे। और इस ब्रिज के बनने के बाद अगर आप अच्छे खासे ड्राइवर हो तो आप चार से साढ़े चार घंटे के अंदर अपने गांव पहुंच जाओगे। तो बहुत इस ब्रिज ने हमको दिया है। तो बहुत से मेरे भाई लोगों को पता नहीं होगा, हम लोग बोलते हैं जैसे ये पानी है ना, जो ये नदी, जो ये लेक है, तो ये आगे जाके देवप्रयाग में मिलता है ना। तो वहाँ पे भागीरथी और अलकनंदा का जब संगम होता है तो वहाँ से ये गंगा नदी बनती है। और जो गंगोत्री धाम है वो यहाँ से काफ़ी ऊपर है, तो उससे जो पानी आता है वो भी यहाँ पे स्टोर होता है, तो वो भी यहाँ पे स्टोर होता है। और काफ़ी ज़्यादा ये पानी आप देख सकते हो, ये सारा ग्लेशियर का पानी है, बहुत ठंड, बहुत ज़्यादा चिल्ड और ठंडा पानी है, ये पूरा ग्लेशियर से आता है। जो टिहरी डैम है वो इंडिया का हाईएस्ट डैम है इंडिया का, है ना, और एशिया का फोर्थ हाईएस्ट डैम है। वो देख सकते हो आप, वहाँ पे कॉटेज वगैरह बना रखा है, लोग आते हैं वहाँ पे और नाइट स्टे करते हैं, और रेस्टोरेंट वगैरह सब है वहाँ पे। तो यहाँ पे वाटर फैसिलिटी भी पूरी है, मतलब जो भी वाटर गेम्स होते हैं तो इसके नीचे से थ्रू इसके नीचे से बोट वगैरह जाती है, तो वाटर गेम भी इसमें होते हैं। तो बहुत आने वाले टाइम में, अभी तो मैं कह नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे जो मैं ऑन ग्राउंड डेवलपमेंट देख रहा हूँ, अभी केवल रोड का डेवलपमेंट हुआ है, ब्रिज वगैरह बना है, तो इन फ्यूचर यहाँ पे तो डेवलप होने ही वाला है और टूरिज्म सेक्टर बहुत ज़्यादा बूस्ट होगा यहाँ पे, क्योंकि ऐसी लोकेशन पूरे इंडिया में ढूंढना बहुत इंपॉसिबल है, नहीं ढूंढ सकते ऐसी लोकेशन। आप देखिए कितना प्यारा इन्होंने बनाया है यहाँ पे, और ये सारी नेचुरल ब्यूटी है, कुछ भी इसके अंदर पीछे से लैंडस्लाइड हो रहा है गाइस। <laughs> तो देखिए गाइस कितना खूबसूरत है। पर मैं धीरे धीरे जाऊंगा आप लोगों को दिखाते हुए, क्योंकि आप लोगों को मेरे को दिखाना इसलिए कि आप लोगों को भी पता चले उत्तराखंड के अंदर कितनी अच्छी अच्छी जगह है। अगर आप लोग आना चाहते हो तो आप इजीली आ सकते हो, कॉटेज वगैरह, कैंपिंग वगैरह कुछ भी बुक करा के इजीली दिल्ली, मुंबई, हरियाणा, जहाँ से मर्जी आना चाहो आप आ सकते हो और इन सुहावने दृश्य का आनंद उठा सकते हो गाइस। कितना खूबसूरत है यार। तो गाइस अभी लमगांव जा रहा हूँ, ऑलमोस्ट रह गया है सात आठ किलोमीटर रह गए यहाँ से लमगांव, है ना। तो लमगांव एक छोटी सी मार्केट है, कस्बा टाइप का बोल सकते हो आप, उस टाइप का है। और रोडें देखिए कितनी अच्छी ये बना रखी है। बीच में एक पैच मुझे मिला था डोबरा चाटी से ऊपर, बहुत गंदा था, मतलब उसकी खस्ता हालत हो रखी थी, कीचड़ ही कीचड़ था उस रोड पे। ये रोड ठीक है, सक्रिय है, बढ़िया। और ग्रीनरी भी आप देख सकते हो कितनी शानदार है गाइस।
ट्रैफिक तो ना के बराबर है यहाँ पे, मैंने ट्रैफिक बिल्कुल नहीं देखा यहाँ पे, इक्की दुक्की गाड़ियाँ दिख रही है मुझे। आज मुझे ट्रैकर भी बहुत कम दिखे हैं, बसेस भी बहुत कम दिखी हैं। टूरिज़्म थोड़ा कम हो गया है यहाँ पे, है ना, कोविड के चलते सारा काम ख़राब हो गया। ये देखिए आंटी जी काम कर रही है यहाँ पे। I think ये मनरेगा वालों का काम है, पता नहीं, या फिर ये सामान उठा के ऊपर लेके जा रहे हैं अपने लिए, रेता वगैरह। है चौधार, ये छोटे छोटे मंदिर रोडों के साइड में बनाए रहते हैं यहाँ पे, है ना, गांव वालों के अपने। ओ my goodness <laughs> भाई, यहाँ पे ब्लाइंड स्पॉट में ना बचना बड़ा मुश्किल है यार। देखा होगा आपने, एकदम से ट्रक आ गया था। दिक्कत यही होती है, अगर गाड़ी एकदम सामने में आए ना सीधी रोड में तो कोई दिक्कत नहीं है, ब्लाइंड स्पॉट पे एकदम टर्न में अगर गाड़ी आती है ना बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है यार गाइस। स्पेशली इतनी पतली ये रोड है, इसमें एक गाड़ी निकालना ही बड़ी मुश्किल है, दो दो एक साथ आ जाए तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। उत्तरकाशी स्ट्रेट, लमगांव भी स्ट्रेट, हमको अपने को स्ट्रेट जाना है, तो ये लमगांव का रास्ता है। देखो अभी मुझे टाइम पे मिल गया था, एक टायर मेरा रोड से निकल गया बाहर, बट ठीक है, पहले दिख जानी चाहिए गाड़ी, एकदम मोड़ पे दिखती है ना, सारा डिसबैलेंस हो जाता है। ओह गुडनेस, इसको क्रॉस, ये वाटर क्रॉसिंग है, पता नहीं कहाँ पे कितना गहरा गड्ढा है। My goodness, बहुत ज़्यादा पानी आया। यहाँ पे लोग गाड़ी धोते हैं इस साइड में, राइट में। जब हम छोटे में आए थे आते थे यहाँ पे तो कमांडर वाले अपनी गाड़ी के शीशे वगैरह यहाँ पे ही साफ़ करते थे। कुछ नहीं बदला यहाँ पे, वैसे ही एकदम जो पुरानी चीज़ें थी वो ही अभी ऐसी है। रोड भी पहले ऐसी थी, अभी भी ऐसी है। तो गाइज़ आपको मिलते हैं डायरेक्ट मार्केट में, ठीक है। तो बने रहिएगा Ruddi Vlogs के साथ। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट मैं लेके आया करूँगा उत्तराखंड से। तो प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं आपको थोड़ा आगे पे। तो गाइज़ फाइनली मैं पहुंच गया हूँ लमगांव की मार्केट। ये है लमगांव की मार्केट, देख सकते हो कितनी कंजेस्टेड है ना, बट क्या करें, पुरानी मार्केट है, बहुत पुरानी मार्केट है गाइज़ ये। मान के चलो चालीस पचास साल पुरानी मार्केट, और शायद उससे भी पहले, जितना मुझे मेरे पापा लोग और बताते रिलेटिव, तो चालीस पचास साल पहले की ये मार्केट बसी हुई है यहाँ पे, और I think ये उससे भी पुरानी होगी।
तो इसमें कुछ चेंजेस नहीं हुआ और यहाँ पे रोड वगैरह भी चौड़ी नहीं कर सकते क्योंकि इसके लेफ़्ट साइड में लेफ़्ट साइड में सीधा खाई है और नीचे नदी है, तो इसको चौड़ी नहीं कर सकते ज़्यादा। और जितनी ये है उतनी है। इसका अल्टरनेट रूट निकाल सकते हैं अगर इन फ्यूचर कुछ टनल वगैरह या फिर पहाड़ काट के कुछ कर पाएँ जुगाड़। ये देखिए बचपन की यादें ताज़ा हो गई यहाँ के। ये मार्केट नीचे टाइल्स बिछा रखी है इन्होंने, है ना। अच्छा है, कुछ नया देखने को मिला मुझे। पहले भी मैंने देखी थी बट इस बार थोड़ा कुछ खास है। तो यहाँ पे जितने भी गांव हैं तो उनकी यही मार्केट है इकलौती, है ना, लमगांव मार्केट। वरना इन लोगों को जाना पड़ता है ऋषिकेश। तो यहाँ पे जितना भी सामान आता है वो सारा ऋषिकेश से ही आता है। और ये देखिए काम चल रहा है यहाँ पे। तो गाइज़ ये कुछ व्यू है मेरे गांव से, देखिए क्या ग्रीनरी है। ये गांव है, देख रहे हो ना आप, ऐसा घर है हमारा गांव में। लोगों ने कपड़े वगैरह धूप में सुखा रखे हैं क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद यहाँ पे धूप आ रही है, बारिश का मौसम हो रहा है ना। तो ये हमारा घर है, यहाँ पे हम रहते हैं, कभी कभार आते हैं जब कुछ इवेंट वगैरह गांव में होता है तो हम यहाँ पे आते हैं। देखिए सामने कितने हरे भरे खेत हैं और दो तीन दिन से बारिश ही हो रही थी, आज जाके बारिश रुकी है गाइस। तो फाइनली अपने गांव पहुंचा हूँ मैं काफ़ी टाइम के बाद, अच्छा लगा यहाँ पे आके गाइस। तो ये देखिए ग्रीनरी देख रहे हो ना आप, ये मेरा गांव है। और कभी शादी वगैरह होती थी गांव में तो मैं कभी कभार छुट्टियों में आ जाता था यहाँ, वरना बहुत ही कम आना होता है हमारे यहाँ पे। ये देखिए मेरे छत से नज़ारा गाइस, कितना खूबसूरत है गाइस। तो यही मैं थोड़ा शांति पाने के लिए अपने गांव आया था, है ना। काफ़ी टाइम से मैं अपने गांव नहीं आया था, तो सोचा कि इस बार सबसे पहला विज़िट करूं अपने गांव को, घूमूं पूरा, मज़े करूं। और ये कुछ ऊपर का नज़ारा है, ये पहाड़ है, ये पहाड़ है, इसके ऊपर कोई भी घर नहीं है। सबसे पहला घर हमारा ही है, उसके बाद पूरा जंगल है। राइट साइड में भी भैया और का, उसके बाद भी भैया और का। ये देखिए ऊपर पूरा घना जंगल है। तो गाइज़ ये मैंने कुछ वीडियो बनाई थी तीन चार अपने टिहरी गढ़वाल से। अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करिएगा। टिल then bye bye, जय हिंद जय Bharat guys, bye bye, love you all.